हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, बिना देर किए हम सीधे अपने काम पर आते हैं, क्योंकि इस समय बहुत कम है, एग्जाम आप लोग का बहुत करीब आ गया है। तो हम सीधे अपना Teachmint ऐप ओपन कर रहे हैं। और फ्रेंड्स, जब आप उस लिंक पर क्लिक करके जब ओपन करेंगे तो सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर डाल के लॉगिन करना होगा। उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आएगा, तो आपको इस पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको आना होगा टेस्ट वाले पर। टेस्ट वाले पर जब आएंगे तो आपको दो क्वेश्चन टेस्ट मिलेगा। हम आपको नीचे वाले पर क्लिक करके दिखा रहे हैं और सीधे हम शुरू करते हैं। आपको क्वेश्चन बता रहे हैं आपको। और फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को हम बता रहे हैं, साथ साथ इसको एक्सप्लेन भी करेंगे और आप ध्यान से इसको समझ लेंगे। और हम, हम पूरी तरह से कोशिश किए हैं कि जितना क्वेश्चन हम इसमें इंक्लूड किए हैं यही सब क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी आएगा। और फ्रेंड्स, अगर यही सब क्वेश्चन नहीं आएगा तो अगर आप इस वीडियो को पूरा अंत तक अच्छे से देख रहे हैं तो अगर क्वेश्चन इस टाइप से नहीं आएगा लेकिन बदल कर आएगा तब भी आप उस क्वेश्चन को हल कर लेंगे, क्योंकि प्रोग्राम ज़्यादा आने वाले हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। इसमें दिया है, फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not a valid variable name in declaration. इसमें से कौन सा वैलिड नेम डिक्लेरेशन नहीं है? तो जैसा कि वेरिएबल नेम को डिजिट से नहीं डिक्लेयर किया जाता है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन है C. Next, all keyword in C are in किसमें होता है? लोअर केस में होता है। करेक्ट आंसर है इसका A. Which of the following is not a valid C variable name. इसमें से कौन सा वैलिड सी वेरिएबल नेम नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है D. What will be the output of the following C code. इसमें से ये प्रोग्राम है फ्रेंड्स, प्रोग्राम ज़्यादा आएगा क्योंकि C Programming है आपका, तो प्रोग्राम ज़्यादा पूछेगा। इसमें दिया है इंट वाई बराबर दस हज़ार, इंट वाई बराबर चौंतीस। इसमें से दो वेरिएबल बना है, दोनों एक ही डेटा टाइप का है, तो ये क्या होगा, कंपाइल टाइम ही एरर आ जाएगा, क्योंकि एक ही स्कोप में एक वेरिएबल एक ही डेटा टाइप का बन सकता है। नेक्स्ट है, what will what will happen if the following C code is executed. अगर ये कोड एग्जीक्यूट होगा तो क्या प्रिंट करेगा? It will run without any error and print three. क्यों आप सोच रहे होंगे कि मेन कीवर्ड है और मेन कीवर्ड वेरिएबल नेम बनाए, क्योंकि C Programming में कुछ कीवर्ड ऐसे हैं जिनको हम वेरिएबल नेम बना सकते हैं, तो मेन का हम वेरिएबल नेम बना सकते हैं। नेक्स्ट है, which of the following can not be a variable name in C. इसमें से कौन सा एक वेरिएबल नेम सी नहीं है, सी में नहीं होता है, तो वेलेटाइल, वोलेटाइल वेरिएबल नेम नहीं होता है, बाकी हम सब बना सकते हैं। नेक्स्ट है, the format identifier percent I is also used for. किस डेटा टाइप के लिए परसेंट आई का यूज होता है? इंटीजर टाइप के डेटा टाइप के लिए परसेंट आई और या परसेंट डी दोनों का यूज इंटीजर डेटा टाइप के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट है, which data type is most suitable for storing a number पैंसठ हज़ार इन ए बत्तीस बिट सिस्टम। पैंसठ हज़ार नंबर को वेरिएबल में स्टोर करने के लिए किस डेटा टाइप का यूज किया जाता है? Unsigned short.
नेक्स्ट है what is the size of an int data type. Int data type का साइज क्या होता है? तो फ्रेंड्स हर कंपाइलर में डेटा टाइप का साइज अलग अलग होता है, तो इस पर डिपेंड करता है सिस्टम कंपाइलर पर। तो इसका आंसर है C. What is sort in C programming? C programming sort क्या होता है? Sort is the qualifier and int is the basic data type. Next है what will be the output of the C programming code. इसका आउटपुट क्या आएगा? दिया है float F one equal zero दशमलव एक, if F one equal zero दशमलव एक प्रिंट एक इक्वल, अगर ये इक्वल रहेगा तो प्रिंट करेगा इक्वल, इल्स not equal. तो फ्रेंड्स यहाँ पर क्वेश्चन में थोड़ा प्रोग्रामिंग थोड़ा मिस्टेक हो गया है। यहाँ पे जो डबल इक्वल है वहाँ पर ट्रिपल इक्वल रहेगा, क्योंकि इसका करेक्ट आंसर होगा not equal. और not equal तब आएगा जब यहाँ पे ट्रिपल इक्वल टू रहेगा। ट्रिपल इक्वल टू का मतलब होता है जब दोनों वैल्यू एक ही वेरिएबल का और जब दोनों वैल्यू सेम हो और एक ही डेटा टाइप का हो तब वो इक्वल माना जाता है। तो यहाँ पर हम ट्रिपल इक्वल का मतलब बताएं तो यहाँ पर फ्लोट एफ वन जो है वो फ्लोट टाइप का डेटा टाइप है, और जो इफ़ के अंदर जीरो दशमलव एक लिखा गया है और ये किस डेटा टाइप का है ये नहीं लिखा गया है, तो ये by default double data type का हो गया। और यहाँ पर एफ वन में जीरो दशमलव एक है, तो यहाँ पर दो वैल्यू दो डेटा टाइप का हो गया। और यहाँ पर ट्रिपल इक्वल टू होगा जब, तब ये आइडेंटिकल ऑपरेटर होता है, तब ये सेम नहीं होगा, तब इल्स वाला पार्ट प्रिंट होगा। तब क्या प्रिंट होगा? Not equal. यहाँ पर गलती से हम इक्वल लगा दिए, आंसर होगा इसका बी वाला। नेक्स्ट है which is correct with respect to the size of the data type. इसमें से साइज ऑफ डेटा टाइप के लिए कौन सा करेक्ट है? तो यहाँ पर है देखिए सबसे छोटा होता है कैर, उससे बड़ा इंट, उससे बड़ा डबल। तो ये साइज इसका जो है रिस्पेक्ट है सीरियल से। नेक्स्ट है what will the output of the C programming code. इसमें देखिए float x is equal to single inverted comma के अंदर ए लिखा गया है। इसका मतलब समझ रहे हैं, जब हम सिंगल इन्वर्टेड कामा के अंदर ए लिख दिए तो ए का आस्की वैल्यू यक्स नाम के वेरिएबल में स्टोर होगा। तो ए का आस्की वैल्यू क्या होता है? 97, स्मॉल ए के लिए 97 होता है। तो फ्लोट टाइप का है इसलिए 97.00 कुछ वैल्यू यक्स में स्टोर होगा। फिर हम उस एक्स की वैल्यू को प्रिंट करा दिए तो क्या प्रिंट होगा? 97.00। हमारा आंसर है डी। नेक्स्ट है what will be the output of the C. इसका है देखिए हैश डिफाइन ए टेन और यहाँ पे कांस्टेंट इंट ए फाइव, यहाँ पे फिर ए की वैल्यू को प्रिंट करा है तो क्या प्रिंट होगा यहाँ पर? यहाँ पर आंसर होगा इसका correct C, compile time error. यहाँ पे प्रोग्राम में थोड़ा गलती हो गया है, यहाँ पे होना चाहिए हैश डिफाइन अगर यहाँ पे गलती क्या है, गलती प्रोग्राम में नहीं हुआ है, यहाँ पे कंपाइल टाइम एरर आएगा, क्योंकि यहाँ पे जो डिफाइन किया गया है डिफाइन वहाँ पर आइडेंटिफायर नहीं लगा है। आइडेंटिफायर मतलब जब ए इक्वल टेन लिखा होता तब यहाँ पर ए की वैल्यू फाइव प्रिंट होता, लेकिन ए इक्वल टेन नहीं लिखा गया है, मतलब ये प्रोग्राम गलत है, तो कंपाइल टाइम एरर आ जाएगा। इसका करेक्ट आंसर है सी। नेक्स्ट है enum type are processed by, enum किस टाइप का प्रोसेस करता है, कंपाइलर। नेक्स्ट है which of the following statement is false, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट फॉल्स है, तो ए है constant variable need not be defined as they are declare and can be defined later, ये है हमारा सही। Global constant variable are initialize to zero, ये भी सही है। Constant keyword is use to define constant value, ये भी सही है। You can not reassign a value to a constant variable, ये देखिए हमारा स्टेटमेंट फॉल्स है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा डी। नेक्स्ट है what will be the output of the following C code, यहाँ पे दिया है int constant k equal five, k में कांस्टेंट डेटा टाइप का एक के नाम का वेरिएबल है जिसमें फाइव वैल्यू स्टोर है। यहाँ पे फिर के की वैल्यू बढ़ा दी है, फिर के की वैल्यू को प्रिंट कर रहा है, तो क्या आएगा, एरर आएगा, because a constant variable can not be change. यहाँ पे जो के वेरिएबल है कांस्ट कांस्टेंट टाइप का है और कांस्टेंट की वेरिएबल कभी चेंज नहीं होता है, तो ये एरर आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर के की वैल्यू प्रिंट करा रहे हैं और यहाँ के की वैल्यू को अपडेट कर रहा है, तो चेंज होगा ही नहीं तो अपडेट क्यों होगा, तो ये एरर आ जाएगा। नेक्स्ट है which of the following is not a pointer declaration, यहाँ पे कौन सा एक पॉइंटर डिक्लेरेशन नहीं है। यहाँ पर एरे जो है हमारा वो भी पॉइंटर टाइप का ही होता है, इसलिए ए वाला भी सही है, बी वाला भी सही है, सी वाला भी सही है। सी तो डायरेक्ट एस्ट्रिक लगा है, पॉइंटर टाइप का ही है, और इसका करेक्ट आंसर होगा डी, क्योंकि ये कैर ए ये पॉइंटर टाइप का वेरिएबल नहीं है, डिक्लेरेशन नहीं है। नेक्स्ट है which of the following statement is false, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट फॉल्स है, तो यहाँ पर देखिए बाकी जो ऊपर ए और बी और डी है ये सभी सही है, और जो सी वाला है ये फॉल्स है, क्योंकि क्या दिखा है, a variable must be declare and define at the same time. ये ज़रूरी नहीं है कि एक ही टाइम पर वेरिएबल को डिफाइन, डिक्लेयर और डिफाइन किया जाए, ये हमारा स्टेटमेंट फॉल्स है। नेक्स्ट है what will be the output of the following C code, int i बराबर पाँच, फिर आई में ही आई डिवाइड बाई थ्री, फिर मतलब आई की जो वैल्यू है उसको हम तीन से डिवाइड कर दिए, फिर आई में स्टोर कर दिए, फिर आई की वैल्यू को प्रिंट कर रहे हैं तो क्या प्रिंट होगा, आई क्या है हमारा इंटीजर, इंट डेटा टाइप का, तो हमेशा इंटीजर टाइप के वैल्यू स्टोर करेगा। जब पाँच में हम तीन से भाग देंगे तो आएगा वन पॉइंट कुछ कुछ, लेकिन हमारा इंट टाइप का डेटा स्टोर करेगा तो केवल वन स्टोर करेगा आई में, फिर आई की वैल्यू क्या प्रिंट होगा, वन। तो फ्रेंड्स ये रहा हमारा आज का बीस क्वेश्चन, जो आपके एग्जाम में बहुत ही अच्छा साबित करेगा। और फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर करिए और अपने दोस्तों के पास इसे ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी इस क्वेश्चन को पढ़ सके और आपके न आने पर वो समय पर आपको बताकर आपका हेल्प कर सके। तो फ्रेंड्स, बने रहिए आप हमारे इस वीडियो में और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए यदि नए हैं तो, क्योंकि इस तरह का अभी और आपको वीडियो मिलेगा और हर सभी सब्जेक्ट का आपको वीडियो मिलेगा। चलिए फ्रेंड्स, धन्यवाद।